How to fix Google Pay is currently updating so you won't be able to access the app problem. Hello friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, यहाँ पर आपको google pay जब आप ओपन करते हैं तो वहाँ पर इस तरीके से लिखा आता है Google Pay is currently updating. तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे फिक्स करोगे, ये क्यों आता है, हमारा google pay क्यों नहीं चल रहा और कब हमारा google pay चालू होगा, वो सारी जानकारी इस वीडियो में आगे आपको बताएंगे। उससे पहले मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो लिखा आता है Google Pay is currently updating, इसका ये मतलब होता है कि जो google pay का एप्लीकेशन है अभी अपडेट हो रहा है। अपडेट किस तरह से, प्ले स्टोर से नहीं। यहाँ पर देखिए जैसे हम प्ले स्टोर में अगर आते हैं एंड यहाँ पर google pay लिखते हैं तो यहाँ से वो अपडेट नहीं हो रहा है। google pay का जो एप्लीकेशन है वो कंपनी की तरफ से उसमें कुछ नए फीचर्स ऐड किए जा रहे हैं एंड जब कुछ नए फीचर्स google pay में ऐड कर रहे होते हैं तो वो एप्लीकेशन कुछ टाइम के लिए ऑफलाइन चला जाता है। ठीक है, यहाँ पर इस तरह से जब आप एप्लीकेशन अंडर डेवलपर के पास चला जाता है, यानी डेवलपर उसके ऊपर कुछ काम कर रहे होते हैं, तो उस केस में आपका google pay इस तरीके से दिखाता है Google Pay currently updating so you won't be able to access the app. मतलब आप इस एप्लीकेशन को अभी यूज़ नहीं कर सकते। ये ज़्यादातर एक घंटे से अंदर अंदर जो है google pay अपना पूरा काम कर देता है एंड उसके बाद फिर से एक नॉर्मल एप्लीकेशन की तरह काम करना स्टार्ट हो जाता है। जब तक इसके ऊपर उस एप्लीकेशन के डेवलपर काम करते हैं तब तक ये आपको जो है परमिशन नहीं देता है कि ओपन करना या फिर इसको यूज़ करने की आपको परमिशन नहीं देता है। जैसे कुछ फीचर्स वगैरह google pay में ऐड हो रहे होते हैं उस केस में आपको थोड़ी देर के लिए ऑफलाइन रखा जाता है, यानी एप्लीकेशन को आप थोड़ी देर यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो अब पेमेंट कैसे किया जाए, तो इसके लिए आपको आपके फ़ोन में दूसरा मेथड होना चाहिए। जैसे google pay नहीं चलता तो आपके पास फ़ोन पे या फिर पेटीएम जो भी यूपीआई ऑप्शन है वो आपके पास होने चाहिए, यानी दो एप्लीकेशन आपके पास होने चाहिए।